सभी किसान भाइयों को राम राम। मैं आपका अपना दोस्त संजीत। कुछ दिन से किसानों के लिए एक बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है। सरकार ने उस समस्या का हल निकाल दिया है। किसानों के लिए बड़ी समस्या आवारा जानवरों की है। उसके लिए सरकार ने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है। आइए जानते हैं। जो किसान साथी इस चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन उसको मिल सके। किसान भाइयों, जानवरों से फसल को बचाने के लिए किसान अपने खेत में चारों तरफ कटीली तारों की बाड़ लगवाते हैं और किसानों को चारों तरफ से खतरा रहता है। कभी मौसम की बेरुखी तो कभी कीट या बीमारियों का प्रकोप। इन दिनों किसान एक और बड़े खतरे से जूझ रहे हैं, वह है खेतों में खड़ी फसल पर आवारा जानवरों का हमला। मशीनीकरण होने से अब खेती में पशुओं का रोल करीबन करीब ख़त्म हो गया है। नतीजा हमारे सामने है, झुंड के झुंड में घूमने वाले गाय, बैल, सुअर और नीलगाय खुले घूमते हैं। ये जानवर किसानों के लिए बड़ी समस्या बन गए हैं। लेकिन खेत की तारबंदी कराना हर किसान के बस की बात नहीं है। इसमें खर्चा बहुत आता है, लेकिन राजस्थान सरकार ने इस काम में किसानों की मदद कर रही है। इसके लिए राज्य सरकार ने राजस्थान तारबंदी योजना शुरू की है। अगर आप राजस्थान के किसान हैं और इस योजना के तहत अपने खेत में तारबंदी कराते हैं तो तारबंदी में होने वाले कुल खर्च का आधा हिस्सा राजस्थान सरकार वहन करेगी। सरकार ने किसानों की फसल महफूज रहे इसके लिए यह योजना शुरू की है। किसान भाइयों, कौन उठा सकता है इस स्कीम का लाभ? नंबर एक, किसान को राजस्थान का निवासी होना ज़रूरी है। नंबर दो, तारबंदी योजना की राशि किसानों के खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी। नंबर तीन, किसान के पास कम से कम आधा हेक्टेयर की ज़मीन होनी चाहिए। नंबर चार, तारबंदी योजना के तहत किसान को 50 फीसदी मदद राज्य सरकार द्वारा दी जाएगी। नंबर पाँच, इस योजना के तहत किसान को अधिकतम चालीस हज़ार रुपये तक की मदद मुहैया की जाएगी। नंबर छः, इस योजना के तहत अधिकतम 400 मीटर तक की तारबंदी के लिए ही सब्सिडी दी जाएगी। किसान भाइयों, इस योजना के लिए क्या-क्या ज़रूरी दस्तावेजों की आवश्यकता है? नंबर एक पे किसान का आधार कार्ड, नंबर दो किसान का राशन कार्ड, नंबर तीन किसान की ज़मीन की जमाबंदी होनी चाहिए, नंबर चार किसान के खाते की पासबुक। किसान भाइयों, ज़्यादा जानकारी के लिए नज़दीकी सुविधा केंद्र में संपर्क करें। धन्यवाद।